रिसेंट डेज में इग्नू ने अच्छे खासे स्टूडेंट्स को प्रमोशन ऑफर किया है बिना एग्जाम दिए। इसमें majority of the students first year के हैं, जो अपने अपने अलग अलग एकेडमिक एग्जाम्स में फर्स्ट ईयर में रहे होंगे। तो यूनिवर्सिटी ने कहा कि चलो ठीक है, आपको फर्स्ट ईयर में प्रमोट कर दिया जाएगा, आप अपना सेकेंड ईयर का एग्जाम दे लेना, उस बेसिस पर आपकी फर्स्ट ईयर की मार्किंग कर दी जाएगी। क्वेश्चन ये उठता है कि ये प्रमोशन लेना किस हद तक सही है। देखिए, इस पे मैं थोड़ा सा डिटेल में बताऊं। अगर आप Delhi Bytes पर फर्स्ट टाइम व्यूअर हैं तो आपको मैं बता दूं, मेजरली मेरा काम टीचिंग से ज़्यादा मैं करियर काउंसलिंग, जॉब एस्पेक्ट्स, इन सारी चीज़ों को देखता हूं। यूट्यूब पर आप जो कुछ भी देख रहे हो that is just a part of my work. तो उस दृष्टिकोण से मैं आपको समझा दूं, recently Delhi Bytes dot in, Delhi Bytes की वेबसाइट तैयार हो रही है, जहां पर स्टूडेंट्स टीचर एजुकेशन से रिलेटेड फील्ड के NET, J R F, B Ed, M A, कोई भी और एंट्रेंस एग्जाम है, सभी एग्जाम्स के आप मॉक टेस्ट दे सकते हैं, कोर्सेज को एक्सेस कर सकते हैं। तो I needed some of the teachers. अब सोचिए, अगर मुझे तीन चार टीचर्स को रिक्रूट करना है और उनको अगर मैं बीस पच्चीस हज़ार रुपये सैलरी दे रहा हूँ, तो मैं क्या चाहूँगा कि जो मेरा टीचर है, जो हमारे प्लेटफॉर्म पर काम कर रहा है, वो बेस्ट हो, वो बेस्ट हो, ठीक है। आप इमेजिन करो आप कल को कहीं जॉब करने जा रहे हो, या इमेजिन करो कि आप कल को कहीं टीचिंग के ही जॉब में जा रहे हो, जस्ट इमेजिन। तो क्या आपका स्टूडेंट अगर ये जान जाए, या फिर मान लो आप ही एज ए स्टूडेंट जान जाओ इस बात को कि जो आपका टीचर है उसने अपने एमए का एग्जाम नहीं दिया था, ठीक है, उसने अपने एमए का एग्जाम नहीं दिया था, वो ऐसे ही पास्ड है, क्या आप उसे पढ़ना पसंद करोगे? सेम चीज एम्प्लॉयर्स के साथ भी है, सेम चीज नेट जेआरएफ के साथ भी है। बहुत सारे अच्छे खासे MA History के मेरे स्टूडेंट्स और भी इग्नू के स्टूडेंट्स पर यह बात लागू हो रहा है जो प्रमोशन ले ले रहे हैं। तो क्वेश्चन उठ रहा है, प्रमोशन ले ले रहे हैं तो ऑफर हो रहा है तो ले ले रहे हैं। देखो ऐसा है ना, ये थोड़ा सा पॉलिटिक्स में जाना पड़ेगा यहाँ पर। सरकार का काम क्या है, यूनिवर्सिटी से पूछना, हाँ कोविड पर क्या किए आप लोग, तो यूनिवर्सिटी कहेगी हमने फर्स्ट ईयर के बच्चों को प्रमोट कर दिया, सिर्फ सेकेंड ईयर के बच्चों का एग्जाम होगा, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन रख के एग्जाम सेंटर पर एग्जाम करवाएंगे। कितनी बार एग्जाम सेंटर पर गए सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन रहा है, कब बोर्ड पर रोल नंबर लिखा रहा है तो आपस में धक्का मुक्की नहीं किए हो। तो ये एक सिर्फ ऑफिशियल पेपर पर चलता रहता है गवर्नमेंट को रिपोर्ट दिखाने के लिए, अच्छा ठीक है हमने सो एंड सो किया है। फिर कल को यूनिवर्सिटी से कोई पूछेगा कि अच्छा आपने बच्चों को बिना ऐसे कैसे प्रमोट कर दिया, बिना एग्जाम लिए, तो यूनिवर्सिटी कहते कि अरे मैंने ऑप्शनल रखा था, जो बच्चे देना चाहते थे दे सकते थे, जो कोविड के कारण नहीं दे पाते वो ना दें। तो ये सुनने में बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन बिलीव मी, मैंने खुद अभी कुछ दिन पहले सोचो, मतलब पचास बच्चों का मैंने इंटरव्यू लिया होगा Delhi Bytes की वेबसाइट पे, मुझे टीचर्स की ज़रूरत थी। अगर मैं किसी को बीस पच्चीस हज़ार रुपये दे रहा हूँ तो आप लोग जानते हो मेजॉरिटी ऑफ the लोग बीएड वगैरह इधर उधर से कर लेते हैं। तो सिंस मुझे सीटेट के एग्जाम के प्रिपरेशन के लिए टीचर्स के प्रिपरेशन कराने के लिए टीचर्स की ज़रूरत थी। एक एक टीचर जो दिल्ली यूनिवर्सिटी से क्वालिफाइड था, जिसने रेगुलर बेसिस पर अपना कोर्स और कंटेंट किया है, एक एक घंटे बैठ कर मैंने सब कुछ डिस्कस किया है उनसे कि क्या उनको आता है क्या उनको नहीं आता है। सेम चीज़ आपके साथ भी होगा। अगर आज आप प्रमोशन ले ले रहे हो तो इसका आपको दुर्गामी केवल नुकसान ही है। फॉर एग्जाम्पल इमेजिन करो कोई मेरा एमए का स्टूडेंट है जो कल को जाके नेट जेआरएफ का इंटरव्यू देता है और वहाँ इंटरव्यू में आपके रिजल्ट पर डिस्कशन हो तो आप ये बोलोगे कि मैंने प्रमोशन ले लिया था, तो यूनिवर्सिटी तो वो एग्जामिनर बोलेगा अच्छा आपको प्रमोशन ऑफर हो रहा था तो आपने ये चूज़ किया कि आप एग्जाम नहीं दोगे और आप प्रमोशन ले लोगे, सेकेंड ईयर के बेसिस पर आपको फर्स्ट ईयर का मार्क्स मिल जाए। सोचिए ये बहुत ही निगेटिव आपका इमेज ड्रॉ करेगा। लेकिन हो क्या रहा है इसमें आप लोगों की भी गलती नहीं है। अगर यूट्यूब वगैरह पे इंफॉर्मेशन ले रहे हो तो मेजॉरिटी ऑफ द लोग, अच्छे खासे लोग एकदम व्यूज़ के लिए दोस्तों यूनिवर्सिटी ने एकदम एग्जाम कैंसिल कर दिया, अब आप सबको प्रमोट किया जाएगा, ये किया जाएगा, वो किया जाएगा, और मेजॉरिटी ऑफ द बच्चे बिना दिमाग लगाए अच्छा नंबर मिल जा रहा है प्रमोशन ले लो। देखिए जो बच्चे, जो, जो भी स्टूडेंट्स जिनको आगे अभी जॉब करना है, करियर में कुछ अभी सेलेक्टिव पाथ अपनाना है, वो लोग इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि वो प्रमोशन न लें, एग्जाम देकर पास करिए। अगर इसी तरह प्रमोशन लेना था तो ऑलरेडी इंडिया में बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, दुनिया के लोग जानते हैं कि इंडिया में बहुत सी ऐसी डिग्रीज यहाँ मिल जाती हैं। जैसे मेरठ में आप चले जाओ, फैजाबाद में चले जाओ, यूनिवर्सिटीज़ का नाम नहीं लूंगा, जहाँ पैसा देके एकदम ओरिजिनल डिग्री मिल जाएगी। तो जब एग्जाम देने से ही बचना था तो वहाँ से जाके डिग्री ले लेते, इग्नू में क्यों आए भाई आप? अब ये जो कुछ भी मैं समझा रहा हूँ, देखो इग्नू में ऑडियंस क्राउड ना बहुत ही लार्ज है। आप इग्नू का पेपर देने जाओगे तो अक्सर आप नोटिस करोगे कि वहाँ पर अच्छे खासे उम्र के लोग होते हैं, पचास साल, साठ साल, पैंतालीस साल, पचास साल के लोग भी मिल जाएंगे। इनफैक्ट मेरे बहुत सारे पेड मेंबर्स हैं जो पचपन साल, चालीस साल, पैंतालीस साल, साठ साल के हैं, टीचर्स हैं, जॉब करते हैं। उन लोगों का समझ में आता है कि वो प्रमोशन ले ले रहे हैं, अगर वो प्रमोशन के लिए एलिजिबल है तो उनका मुझे समझ में आता है कि वो प्रमोशन ले रहे हैं तो वो जायज़ है। बाकी के लोगों को मेरा यही रिकमेंडेशन है कि अगर मैं, मेरे पास चार टीचर्स हैं, मेरे नीचे चार टीचर काम कर रहे हैं, अगर मैं उन्हें जॉब ऑफर कर रहा हूँ, जब मैं सारी चीज़ें चेक कर रहा हूँ, तो जो एम्प्लॉयर्स होते हैं ना उनको भी पता, आप भी कहीं जाओगे तो उन्हें भी बहुत अच्छे से पता है। जब आप इंटरव्यू के लिए जाओगे, जितने भी मेरे हिस्ट्री के नेट जेआरएफ के क्वालिफाइड स्टूडेंट्स हैं, सबको मैंने बोल रखा था कंपेल करके कि आपको एग्जाम देना है। और एग्जाम इसलिए देना है क्योंकि आपसे एग्जामिनर पूछ देगा वहां, तो अननेसेसरी आप अपने गले पर क्यों छुरी मरवा रहे हो भाई कि एकदम यहाँ तलवार लेते आ रहे हो अपने गले पर, क्यों तुमसे ऐसी बात पूछे कि अच्छा तुमको ऑफर दिया गया तुमने पेपर छोड़ दिया। आप रिसर्च करना चाहते हैं, क्योंकि ऐसे तो रिसर्च स्कॉलर्स को सेलेक्ट ही नहीं करेगा। तो अगर आप मास्टर्स करने के बाद नेट जेआरएफ का एग्जाम दे रहे हैं तो वहां पर भी आपको दिक्कत फेस करना पड़ेगा। और यहाँ पर आप देख लो, यूनिवर्सिटी ने अपने आप को सेफ साइड पर रख लिया, ये कह के कि ऑप्शनल है। जब कैंसिल ही कर रहे हो तो सबका कर देते ना, नहीं ऑप्शनल है, ताकि यूनिवर्सिटी पे जब भी सवाल उठे तो ऑप्शनल है, ये आपके ऊपर डिसीजन दे दिया गया है, यूनिवर्सिटी ने डिसीजन नहीं लिया है, डिसीजन आप ले रहे हो नहीं देने का। और पता है मैंने पिछले सेशन में क्या नोटिस किया, अच्छे खासे जो MA History के पेड मेंबरशिप वो क्या कर रहे थे कि पहले वो एग्जाम देने को तैयार थे, जैसे ही यूनिवर्सिटी ने कहा कि ऑप्शनल है ना, मेजॉरिटी ऑफ देम के पास ये एक्सक्यूज आ गया कि सर हमारे घर में शादी है, हमारे फलाना बीमार पड़ गए हैं। देखो अगर एग्जाम नहीं देना है तो दस एक्सक्यूज है, और तुम देना चाहते हो ना तो एक रीजन भी एग्जाम को देने का पर्याप्त है। और एक चीज़ और बताएं, एक लड़की थी उसने क्या किया था, वो पेड मेंबरशिप ले ली और बाद में क्या हुआ, पेड मेंबरशिप ले ली, हमने उनको MA History की वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइड कर दिए। तो लास्ट मोमेंट पे एग्जाम जो है ऑप्शनल हो गया। तो अब सिंस हुआ क्या, जब आपको हम लेक्चर प्रोवाइड कर दिए हैं, आप ऑलरेडी वीडियोस को देख चुके हो, एक्सेस कर चुके हो, तो उसके बाद आप कहोगे कि सर हमारा रिफंड कर दो तो हम नहीं करेंगे, पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। ये समझ रहे हो, आपको हम रिसोर्स मटेरियल प्रोवाइड कर दें, आप असाइनमेंट खरीदने आओ आपको दे दें, और फिर बाद में आप कहो कि नहीं नहीं हमको तो चाहिए ही नहीं, तो ये तो कोई बात ही नहीं हुआ, ठीक है। तब उसने क्या किया कि आप कहा कि सर हमको तो प्रमोशन मिल रहा है, उसने प्रमोशन ले लिया। और ये जो पिछला वाला एग्जाम दिया है सेकेंड ईयर का, उसने पेपर दिया, तो अब वो क्या हुआ कि she was disgruntled with Delhi Bytes कि अच्छा हमने मेंबरशिप लिया, अब हमने लेक्चर प्रोवाइड कर दिया, आप लेक्चर देख लिए, सब कुछ कर लिए, उसके बाद कह रहे हो मेरा एग्जाम पोस्टपोन हो गया तो हम एग्जाम नहीं देंगे तो मेरा रिफंड कर दिया जाए, वो पॉसिबल नहीं। जब रिफंड नहीं किया गया तो she felt bad about it. और उन्होंने अपना सेकेंड ईयर का इस बार एग्जाम दिया है एंड बिलीव मी सिर्फ 51 या 52% आ रहे हैं, और जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए 55% नंबर चाहिए नेट जेआरएफ का एग्जाम देने के लिए। Now she has come contacted yesterday और अलग से ज़्यादा फी पेमेंट करके करियर काउंसलिंग के लिए उन्होंने कॉन्टैक्ट किया और पूरा मैटर ब्रीफ किया कि सर उस समय आपने बोला था I am sorry और मेरे से गलती हो गई। क्यों? क्योंकि सेकेंड ईयर के मार्क्स के बेसिस पे फर्स्ट ईयर का मार्क्स दे दिया गया। अब मान लो सेकेंड ईयर में तुमने एक जगह पेपर खराब किया तो दो जगह खराब हो गया, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, वर्तमान में अच्छा करते हो तो भविष्य बनता है, भविष्य में जाके अच्छा कर लोगे तो भूतकाल और वर्तमान नहीं बनेगा आपका, ठीक है। आप ये कह रहे हो कि हम भविष्य में जाकर बाद में पेपर दे लेंगे और वहां ज़्यादा अच्छा नंबर पाएंगे, तो मेरा फर्स्ट ईयर का जो पास्ट का नंबर है, जो फर्स्ट ईयर का नंबर होगा वो इंप्रूव हो जाएगा, उसमें हम मार्क्स पा जाएंगे। नहीं, आज आप अच्छे से एग्जाम देके, ये आपके कंट्रोल में है आज इस एग्जाम को देना, इसको एग्जाम दीजिए और इसमें अच्छा से अच्छा मार्क्स स्कोर करिए। अब सोचिए वो लड़की आई, वो कह रही है कि सर क्या कोई भी तरीका नहीं है क्या कि हम इंप्रूवमेंट भर दें। हमने कहा देखो इंप्रूवमेंट के पीछे बहुत क्राइटेरिया होता है, ऐसा नहीं है कि आप 45 मार्क्स पाए हो तो चले गए इग्नू में अब फिर से पेपर देने, या अब हमको 55 चाहिए, तो तब तो 65 वाला क्या कहेगा हमको भी इंप्रूवमेंट भरना 75 चाहिए, 75 वाला कहेगा हमको भी इंप्रूवमेंट भरना 85 चाहिए। तो ऐसे तो यूनिवर्सिटी इंप्रूवमेंट ही कराते रह जाएगी, ऐसे तो बच्चे पास आउट पास आउट हो चुके हैं यूनिवर्सिटी से। तो ये चीज़ आपको समझना होगा कि अगर आप आप इसको प्रमोशन को एक्सेप्ट कर रहे हो तो बहुत ही सोच कर और समझ कर अपना फैसला लीजिए कि एक्सेप्ट करना है कि नहीं करना है। यूट्यूब पर जो तमाम लोगों ने वीडियोस डाल रखा है उस बेसिस पर मत जाइए, आपको जॉब में, इंटरव्यू में हर जगह प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा। यूट्यूब पर तो उन वीडियोस को व्यूज़ के हिसाब से बनाया गया कि अरे देखो एग्जाम कैंसिल कर दिया गया, आइए देखते हैं किनका किनका कैंसिल हुआ, जिनका नहीं कैंसिल हुआ है वो भी जाके देख रहे हैं और वो भी आके पूछ रहे हैं सर क्या मेरा भी कैंसिल हो गया है क्या। तो ये चीज़ आपको लॉन्ग टर्म में नुकसान पहुंचाएगी। बाकी का श्योरली जो कुछ भी मैंने बताया उस पर अलग-अलग मत हो सकता है, आपके अलग-अलग रिक्वायरमेंट्स हो सकते हैं। मेरा काम है एक और नज़रिया आपको देना। जैसे हिस्ट्री का अगर मैं टीचर हूँ और मेरे हिस्ट्री के स्टूडेंट्स हैं तो मार्क्सिस्ट, कैपिटलिस्ट, रिविजनिस्ट अप्रोचेज अलग-अलग होते हैं। तो इसी Exam Promotion को लेकर मेरा एक अप्रोच है, आप इसको फॉलो अप कर सकते हैं। Thank you and God bless you all.